हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग दोस्तों मैं विश्यार लाफ सबकर स्वागत करता हूँ आपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन को तबाना बिल्कुल भी ना भूल है ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाये करें जब भी हम कुई नई वीडियो बनाये करें तो दोस्तों आज की जो एप है बहुत अमेजिंग है आज की इस एप की लिंक मैं आपको वीडियो के निचे डिस्क्शन में प्रोवाइट करा दूंगा वहा सब्सक्राइं पर आपको दोस्तों एpicall hacking से रियडिट बहुत सारी चीजों के बारे में पता चलता है सी क्रेट कोर्स थे और मिलेगा आपको home पे जाएंगे तो यह सारी चीज़े बाइफाई पे जाएंगे तो बाइफाई से रिलीटेड चीज़ों के बारे में यह information देते हैं जैसे कि who used my wifi पे आप जैसे ही click करेंगे तो आपको wifi on होना चाहिए और पता चल जाएगे कौन कोन आपका wifi use कर रहा है बाइफाई वाडन पे जाएंगे तो इसके लिए wifi on होना चाहिए इन सारी सेटिंग्स के लिए आपका wifi on होना जरूरी है ओके दोस्तों गाइड में जाएंगे गाइड में जाने के बाद आपको यहां पे penetration testing tools के बारे में पता चले हैं दोस्तों penetration testing में क्या होता है आप security से related testing करते हैं तो के दूस्तों testing जो होती software testing वह बहुत टाइप ही होती है security testing और उनहीं में ऐसे एक पार चूल होगा penetration testing तो यह उन tools के बारे में बताता है network command के बारे में आपको पता करना है तो network command में जान सकते हैं ये सारी commands आपको given है ओके दोस्तो इसके लावा online tutorials है, offline tutorials है, basic terms है, basic linux के बारे में अगर आपको जानना है तो आप यहां से जान सकते हैं, ओके दोस्तो ethical guide वगेरा या फिर blog देखना चाते हैं आप इसके तो वो भी देख सकते हैं ऑके दोस्तो बापस हमちは home पे आने के बाद दोस्तो यहां पर anti spyware के बारे में डीटेल में दिया हुआ है, इस पर lihat करेंगे, ओके दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं आप पर सिस्टेसंगिर निया हया है यानि की, बैटरी का देखिए, परसेंटेज दे रखा है, total RAM कितनी है, total storage कितना है, power source plug-in है या नहीं है, यह भी detail में दे रखा है, मतलब detail में कहना है, मतलब detail में कहना है, सारी चीजे इननों अपटूडेट दे रही है, system repairing में जाएंगे दोस्तों, तो system repair के बारे में जान सकते हैं थोड़ा बहुत अगर आप जानना चाहे तो boot repairing के बारे में अगर आपको start यानि की repair करना प्रफॉन तो start repair पर click कर सकते हैं ओके दोस्तो इसके लावा hardware test करना या फिर permission check करना है तो फिर permission manager में आप जाके चेक कर सकते हैं ओके दोस्तो overall बहुत अच्छी application है यहां पर जाके एक प्लस point यह हो जाएगा आपको यह सारी चीज़े पता चल जाएंगे कि कौन कौन सी application की permission given है ओके दोस्तो तो अच्छी application है यह ओके दोस्तो इसके अलाबा यहां पर secret quotes के बारे में दे रखा है secret quotes यानि secret quotes पर जैसे जाएंगे आप mobile से related सारी चीज़ों के बारे में जितने भी secret quotes होते हैं उनके बारे में जान सकते हैं mobile की company के according जान सकते हैं दोस्तो जैसा कि आपको पता होगा कि different different company quotes बनाती है mobile के ओके दोस्तो samsung के अलग है sony के अलग है oppo के अलग है sdc के अलग है तो आप वो यहां पर जाके जान सकते हैं इस तरीके से ओके दोस्तो अच्छी application है यूज कीजिए इस application को इसके बहुत अच्छे positive reviews हैं ओके दोस्तो यूज करेंगे तो आपको पता चलेगा कि काफी किफाइदी काफी अच्छी और काफी useful app है जिसके review बहुत ही जादा अच्छे हैं और downloads इसके millions में हैं ओके दोस्तो यूज कीजिएगा मज़ा आएगा ओके दोस्तो इसके लाबा और भी बहुत सारी चीज़ है यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं दोस्तो डिस्कलेम है प्राइविसी पॉलिसी चैट का option वगेरा यह सारी चीज़ है इन्हों ना given है ओके दोस्तो यूज कीजिएगा मज़ा आएगा अच्छी application है ओके दोस्तो उमीद है समझ में आगया होगा इस app को आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको जरा से भी पसंद आई हो आपको लगता है कि यह आपके काम आएगी तो इस वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजीगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजीग और बेल आइकन को बिल्कुल भी दवाना ना भूले बहुत जल मिलेंगे आपको नेक्ट वीडियो में ऐसे ही अमेजिंग एप के साथ तब तक के लिए बाए दोस्तों